तो स्वागत है आप सभी का ग्याफन एकेडमी के इस एक और नय लिटेस्ट और धमाकिदार वीडियो में और आज का यह वीडियो इस पेसली क्लास टेंथ वालों के लिए हैं क्लास टेंथ वालों का कमेंट आ रहा था कि लास टेंथ पर आप ध्यान नहीं दे रहे हैं सिर्फ पुरा पुर्ण रूप से कम्प्रीट हो गया इस वजह से थोड़ा उदर मैं बिजी हो गई थी लेकिन आप लोग प्रेंशन नहीं लीजिए आज के इस वीडियो में हम लोग प्लास टेंथ के उर्दू का जो मन्थले एक्जामिनेशन हुआ है जून दूजार चौबिस का उसका मैं एंसर की बताने वाली हूं क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट है जो कमेंट करके पूछ रहे थें कि मैम आप मन्थले एक्जामिनेशन जो जून का एक्जाम हुआ है तो फिर आप उसका एंसर की बता दीजे 30 आप्जेक्टिव होता है जिसमें से 25 बनाना होता है ठीक है तो उसका आप एंसर की बता दीजिए ताकि ये तो मतलब कोशन फाइनल एक्जाम में नहीं पूछेगा लेकिन एक तरह से रिवीजन हो जाएगा हमें पता चलेगा कि हमारी तैयारी कितनी अच्छी है ठीक है तो फाइनली मैं आप लोग के कमेंट को पढ़ी और मैं सो कुहिने में जो एक्जाम हुआ उसका मैं पेपर उठाई और फिर आज की इस वीडियो में आप लोगो इस पेपर में जितना भी अब्जेक्टिव कोशन है उसका एंसर बताने वाली हूं और आप लोग जरा ध्यान से मिलाईएगा कि आप लोग कितना कोशन सही कर पाये हैं और अगर आप लोग का गलत भी हो जाता है ना तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है क्योंकि यह फाइनल एक्जाम नहीं है यह मंतली एक तरसे टेस्ट है ठीक है टेस्ट में आप बहुत बढ़ियां प्रदर्शन कर रहे हैं इसका मतलब आप लोग की त्यारी अच्छ दूरत है आप लोग को और भी जैदा अपने अंदर मोटिवेशन लाने की और जोस जुनून के सांथ पढ़ाई करने की ठीक है और रही बात क्लास 10 के उर्दू के सिलेवर्स की मतलब आप लोग का कमेंट आ रहा था कि मैं पढ़ाई है हलांकि मैं बहुत पहले ही बता चु तो बस टाइटल दिख रहा है उस पर किलिक किजिए तो description खुल जाएगा और उसी में जब आप लोग ध्यान से देखेंगे तो लिखा हुआ मिलेगा क्लास टेंट उर्दू प्लेलिस्ट और नीचे लिंक दिया रहेगा जैसे आप लोग लिंग पर क्लिक करेंगे तो उस प्लेलिस्ट का सभी वीडियो आप लोगो मिल जाएगा वहीं पर यानकी क्लास टेंट उर्दू का ओल चेप्टर का वीडियो एवलेबल हैं वन आप लोग बार-बार comment box में यह नहीं पूछेगा यह एक यह मत करियेगा कि मैंदब के रहे चेप्टर कंप्टिट क्राएज क्योंकि आप लोग को अलड़ी चैप्टर कंप्लीट करा जा चुका है हां रही बात जो इंपॉर्टन कोशन है इंपॉर्टंट सब्जेक्टिव है वह कराया जाएगा टॉप हंडेट करके टॉप 220 टॉप 300 इस तरह करके मैं आप लोग को कराऊंगी तो उस तरह का वीडियो आप लोग को मिस नहीं करना है अभी फिलाल आप लोग चेप्टर कंप्लीर कीजिए और जो इंपोर्टेंट अब्जेक्टिव औ ठीक है तो चली आज किस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो क्लास 10 की उर्दू का मंथली एक्जामिनेशन हुआ है जून 2024 का उर्दू का एंसर की मैं आप लोग को बताती हूँ यानि कि जितना भी उर्दू का अब्जेक्टिव कोशन है उसका मैं एंसर बताती हूँ औ आप लोग कितना सही करके आए हैं और जितना भी आप लोग का सही हूँ है कमेंड बोक्स में लिखकर बता दीजिएगा ठीक है तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है क्लास 10 मंतली एक्जामिनेशन जून 2024 उर्दू का ये कोशन पेपर है और देखे स्टार् क्षेटिव कोशन है जिसमें चार ओप्सन दिया गया है कोई एक उप्सन सही है आपको चुनना है कि आपकी साब से कौन सा ओप्सन सही लगता है और ध्यान रहे एक से लेकर 30 तक तो सवाल है लेकिन केवल 25 सवालों के ही जवाब देने हैं आप लोग को तो सबसे पहला सवा वी में नाविल सी में सफर नामा और दी में अफसाना तो फरार जो है ना यह एक अफसाना यानकी कहानी है तो सही ऑप्सन क्या होगा ऑप्सन नंबर डी यह तो बहुत आसान क्योशन है आगे बढ़ते हैं दूसरा सवाल है कि कि किस शायर को विसवी सदी का अजीम तरीन श कुछ दिया गया है और इस कोशन का सही अंसर होगा आपसन नंबर सी मुहबद इकबाल इस दा करेक्ट अंसर आगे बढ़ते हैं तीसरा प्रशन है तीसरा सवाल है कि इंडिया गेट कहां है आपसने में मुंबई भी में लखना उसी में कलकत्ता और डी में दिली तो यह तो लवज आहन आहन का मानी होता है पत्थर तो आपसन नंबर डी इस दा करेक्ट अंसर आगे बढ़ते हैं फड़ाफट पांचवा सवाल है कि तसली से हयात किसका शेरी मजमुआ है आपसने में परवेद शाहदी भी में निदा फाजली सी में सेद मुहमद जाफरी और डी में जवन नात आजाद तो तसली से हयात ये जो शेरी मजमुआ है यानि कि शेर और शाहदी का किताब है ये पता है किसका है ये है परवेद शाहदी का यानि की परवेद शाहदी नहीं इस किताब को लिखा है आपसन नंबर ए इस दा करेक्ट अंसर छठा सवाल है कि सरस्येद उनकी वालिदा का नाम क्या है तो उनकी वालिदा यान की मा का नामा है अजीजों नसा यहमद सी में हैं शाद अजिमबादी और डी में हैं पंडित रतन नात सर्शार तो नाविल निगार उर्दू का अवली नाविल निगार कहा जाता है डिप्टी नजीर एहमद को आगे बढ़ते हैं सवाल नमबर नाइन है कि हमीदा नसू की कौन थी चप्टर का टाइटल है और मंजली बेटी हमीदा की गुफ्टवू यानि की हमीदा जो थी वो नसू की बेटी थी आपसे नमबर सी में बेटी दिया गया है धीरे से टिक कर दीजे दस्वा सवाल है कि घजल अर्भी कसीदे के किसे हिस्से से माखूज है आपसे ने में हैं गुरेज बी में हैं तश आगे बढ़ते हैं 11 हुआ सवाल है कि मुबारक अजीम अबादी की पैदाईश कब हुई तो यहां पर आप लोग को मुबारक अजीम अबादी की पैदाईश बतानी है और इसका सही एंसर होगा ऑपसे नमबर डी एक ऐस अप्रील अठार सो उनहत्तर बारा नमबर सवाल है कि उर्दू शायरी में मुबारक अजीम अबादी के उस्ताद कौन थे तो उर्दू शायरी में मुबारक अजीम अबादी के उस्ताद दाग देहल भी थे ठीक है ऑपसे नमबर सी इस दा करेक्ट एंसर आगे बढ़ते हैं तेरा नमबर सवाल है कि महमूद किस अफसाना का क किरदार है भावी जानका तो महमुद किरदार नहीं है पेटी विशांख का भी नहीं है यानि कि आप ça नबर कोई किरदार नहीं है च्वर dense the correct answer is 14 है कि डाक्टर मौहमऍद मोस्टिन खिंध स्मोजों पर महारत रखते थे इटिषिय की इंपॉर्टन रखे हैं वो्ग running और मौसिन जिस मौज़ों पर महारत रखते थे वो था नफसियात यानकी साइक्लोजी आगे बढ़ते हैं कोशन नमबर 15 है कि परवेज शादी की कौन सी नजम आपके निसाब में शामिल है तो परवेज शादी की कोशन नमबर 17 है कि अफसाना सेकेंड हैं कि अफसाना निगार कौन है तो सेकेंड हैं यह जो कहानी है ना इसके राइटर यानि की लिखने वाले हैं वैकुम मुहमद बशीर आप्शन नमबर ए इस दा करेक्ट एंसर कोशन नमबर 18 की मल्यालम कि सुबह की जवान हैं किस राज यह की भासा है तो मल्यालम याद रखिएगा केरल आप्शन नमबर डी इस दा करेक्ट एंसर केरल का जवानियान की भासा है आगे बढ़ते हैं कुशन नमबर 19 की नाविल तो उपतल नसू के मुसर्निफ कौन है तो इस नाविल के जो राइटर है यानि की लिखने वाले ले कि डिशाता है बादशाओ या बादशाय वक्तिया फिर खुमराने वक्ति में हैं तो 22 का कौन से option में दिख रहा है पांच option number D में दिख रहा है तो धीरे से टिक कर दीजिए आगे बढ़ते हैं question number 23 है कि जैल में जमीर इशारा की निसान दई कीजिए जमीर इशारा उस जमीर को कहते हैं जिससे इशारा की जाए तो यहां पर देखिए वह हम लोग वह बोलते हैं इक्षारा करने के लिए तो option number A हो जाएगा बिल्कुल correct answer question number 24 है कि हुकम की जमा क्या होगी हुकम की जमा होता है यह इनकी प्लूरल बहुचन एहकाम option number 20 the correct answer आगे बढ़ते हैं 25 नमबर प्रश्ण है कि वह कलमा जिससे कि इसम की कीफियत हालत अच्छाई या बुराई का इजहार हो क्या कहलाता है तो उसको हम लोग फे उसको फेल नहीं बल्कि सिफत कहते हैं ध्यान से यहां पर ध्यान में रखिएगा कि वह कलमा जिससे कि कीफियत हालत अच्छाई बुराई का जहार हो यानि कि अच्छाई तो इसका सही जवाब होगा 26 का option number a अजान जो है यह एक मुझक्कर है इनसाफ जो है ना यह एक option number c जो है यानि कि इनसाफ यह भी मुझक्कर है दी अनार यह भी मुझकर है लेकिन option option number a अजान जो है ना यह एक मुझक्कर की पहचान कीजिए इस मुकबर का मतलब होता है जिस इसम से हमें बड़ापन जाहिर हो जैसे कि पहाड़ी से तो छोटापन जाहिर हो रहा है पहाड़ और पहाड़ी वी में कटोड़ी यह तो इसमसगर है इसमसगर है इसमसगर बाग है यानि कि option number C is the correct answer बाग जो है इससे बड़ापन जाहिर हो रहा है और हलांकि बागीचा बुल जाएगा तो छोटापन जाहिर होगा या बागीचा बाग से छोटा है तो बागीचा हो जाएगा इसमसगर और बाग हो जाएगा इसमें मुकबर तो option number C is the correct answer यही है इसमें मुक आवाज C में है, प्याश और D में है, जुगनू, तो जो मुझकर लफज है, एक मिनट, पहले तो यहाँ पर बारिस होगा नहीं, यह तो मॉननस है, आप लोग सुने होंगे, मेरा यार हस रहा है, बारिस की जाए, बारिस की जाए, यानि कि बारिस जो है ना, यह इस्त्रिलिं है, यानि कि मॉननस है, मुझकर नहीं है, उसके बाद से प्यास की बात की जाए, तो प्यास भी मॉननस है, मुझकर नहीं है, तो आपसन नमबर C भी नहीं होगा, मुझे प्यास लगी है, मेरी प्यास बुझ गई, सुने होंगे, तो प्यास जो है ना, यह मॉननस लफज है, यानि कि ये तीन option कट हो जाते हैं तो सही answer क्या होगा option number D जुगनु जो है ना ये मुजखकर लफज है मुखनस नहीं है ठीक है आगे बढ़ते हैं last question है question number 29 है कि डॉक्टर मुहमद मोसिन के अफसाने मजमुआ का क्या नाम है option A में है चारा गर्भी में है चार चेहरेसी में है अक्स और D में अनोखी मुस्कुराहट तो डॉक्टर मुहमद मोसिन है जिनको साइकलोजी पर यानिक नफसियात पर महारत थासिल है उनका अफसाने मजमुए यान की कहानी के किताब का नाम है अनोखी मुस्कुराहट option number D is the correct answer अब last question question number 30 है कि परवेद शाहदी का पूरा नाम क्या है option A में सेयद इकराम हुसेन, B में सेयद एहमद हुसेन, C में सेयद हामिद हुसेन, D में सेयद मुकर्रम हुसेन तो याद रखना है परवेद शाहदी का जो पूरा नाम है वो है सेयद इकराम हुसेन, यान की option number A is the correct answer चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर इंड करते हैं आज की इस वीडियो में तो हम लोग class 10 के उर्दू का जो monthly examination हुआ था जून 2024 का इसका answer की कर लिए यान की उर्दू का मैं answer बता दी आप लोग का कितना सही हुआ है comment box में एक बार लिख कर बता दीजिएगा और यह सिर्फ उर्दू का answer की था अगर आप लोग चाहते हैं कि इसके लावा other जितने भी subject हैं जिसका monthly examination हुआ है तो उसका भी answer की upload हो तो फ़र आप लोग को comment box में लिख कर बताना होगा आप लोग comment box में लिख कर बताईए कि उर्दू के लावा बाकि जितने भी subject हैं उसका भी answer की upload किया जाए उसका भी वीडियो आना चाहिए एक बर comment box में लिख कर बता दीजेगा ताकि हमें भी लएगा कि हाँ आप लोग की मांग है आप लोग का demand है तो फिर आप लोग की demand को पूरा किया जाएगा ठीक है ना और आज कि इस वीडियो में जो कुछ भी समझाएगे है समझ में और अच्छे लगा है तो वीडियो को अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाहिंद और खुदा हाफिज